आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिल्म की शुरुआत में हम देखते हैं कि कोरिया के एक शहर में अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स सबसे ज़्यादा पॉपुलर टाइप के घर बन चुके हैं, लेकिन एक सुबह एक ज़ोरदार भूकंप पूरा शहर को हिला देता है और सारे बिल्डिंग्स खिलौनों की तरह गिरने लगते हैं। अपने अपार्टमेंट में मिन संग जागता है तो वो बाहर आकर देखता है कि अगल बगल के सारे अपार्टमेंट्स कॉम्प्लेक्स गिर चुके हैं, बस सिर्फ उसका ही कॉम्प्लेक्स अकेला खड़ा है। इसके बाद वो नीचे आता है जहाँ अपार्टमेंट में रहने वाले लोग डिस्कस कर रहे होते हैं कि आखिर उन्हें करना क्या है और उन्हें जनरेटर ऑन करने में थोड़ा समय भी लगेगा। मिन संग कुछ सप्लाईज लेने के बाद अपने अपार्टमेंट जाता है और वो अपनी पत्नी Myeong-hwa के साथ मिलकर खाना पानी बचा कर रखने लगता है और वो सोच रही थी कि उन्हें यहाँ से चले जाना चाहिए, लेकिन मिन संग कहता है कि बाहर जाना फिलहाल खतरनाक हो सकता है। अब कुछ घंटे गुजर जाने के बाद आसपास के जितने बिल्डिंग तबाह हो गए हैं वहाँ से Survivors इस अकेले बचे बिल्डिंग में आ रहे होते हैं रहने के लिए, क्योंकि उनके पास कोई और जगह है ही नहीं। शाम के समय एक माँ और उसका बच्चा मिन संग के दरवाजा खटखटाते हैं और मदद की भीख मांगते हैं। मिन संग उन्हें अंदर आने देने से झिझक रहा था, लेकिन Myeong-hwa जब उन दोनों की बात को सुनती है तो वो उस बूढ़ी औरत को अंदर आने देती है। अगली सुबह मिन संग अपने बिल्डिंग के रिसेप्शन में जाता है जहां कुछ लोग सप्लाईज बेच रहे थे, लेकिन वो बदले में पैसे नहीं लेते, सिर्फ लाइटर, गैस या फिर पानी एक्सेप्ट कर रहे थे और दूसरा आदमी पैसे के बदले में बैटरी दे देता है। ये देखकर मिन संग खाने के बदले में अपना घड़ी दे देता है। जब मिन संग अपने कमरे के तरफ ऊपर जा रहा था वो नोटिस करता है कि उनके कॉम्प्लेक्स में भी लोग भीड़ जमा कर रहे हैं, क्योंकि बाहर से लगातार लोग इधर आ रहे हैं और अब उन्हें भी सप्लाईज की कमी होने वाली है। तभी उसके सप्लाईज में से एक फल नीचे गिर जाता है और सोफे के नीचे चला जाता है, लेकिन जैसे ही मिन संग उस पीच को उठाने जाता है अंदर से कीड़े मकोड़े निकलने लगते हैं। वो वापस अपने अपार्टमेंट जाता है और सीधे अपने बेडरूम में चला जाता है। Myeong-hwa पीच देखती है, लेकिन जब बाकी दोनों के साथ वो शेयर करने का सोचती है तो मिन संग उसे मना करता है, ये कहकर कि खाना खाने का हक सिर्फ उनका है क्योंकि ये पीच उन लोगों ने लाया है। लेकिन तभी वहां पर वो बूढ़ी औरत आ जाती है और अब उन दोनों के पास कोई और ऑप्शन नहीं बचता सिवाय खाना बाकियों के साथ शेयर करने के अलावा। अब जैसे जैसे दिन गुजरता है बाहर का मौसम और ठंडा होते जा रहा था और लगातार बाहर से लोग बिल्डिंग में आ रहे थे। मिन संग भी बहुत परेशान हो जाता है क्योंकि बिल्डिंग में भीड़ बढ़ रही थी। अचानक वो सुनते हैं कि कुछ लोग झगड़ा कर रहे थे और Myeong-hwa एक घायल आदमी को जाकर चेक करने लगती है क्योंकि वो एक नर्स है। और इस समय एक अपार्टमेंट में जोर का धमाका होता है जिससे सभी लोग घबरा जाते हैं। तभी वहां पर एक आदमी Yeong-tak फायर एक्सटिंग्विशर लाता है और आग को बुझाता है, लेकिन उससे भी ज्यादा कुछ फायदा नहीं होता। इसलिए वो तुरंत इमरजेंसी होज लाता है और मिनसंग को देता है आग बुझाने के लिए, लेकिन वो होज को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। Yeong-tak दोबारा सामने आकर आग को बुझाता है। इसके बाद सभी Yeong-tak को उसकी बहादुरी के लिए धन्यवाद देते हैं और एक मीटिंग करने का प्लान बनाते हैं सिर्फ उन लोगों के साथ जो इस बिल्डिंग में रहते हैं। जियो में सब कुछ ऑर्गेनाइज करने का प्लान बनाती है, लेकिन जल्दी उन सभी में झगड़ा होने लगता है कि उन्हें बाहर के लोगों के साथ क्या करना चाहिए। Myeong-hwa कहती है कि हमें कोई ना कोई तरीका ढूंढना होगा जिसे हम सब एक साथ रह सकें।
लेकिन ज़्यादातर लोग इससे डिसएग्री करते हैं। जियो में ये भी बताती है कि कैसे बाहर से ज़्यादातर लोग अपने फैंसी बिल्डिंग से इधर आए हैं। यहाँ आकर उनकी जान तो बच गई और वो अब हमें अपने सामने कुछ भी नहीं समझते। मिन संग एक पब्लिक सर्वेंट है और वो सभी से कहता है कि हमें एक ऑर्गेनाइजेशन बनाकर इस हालत में सबको एक साथ लेकर चलना चाहिए और सबसे पहले हमें एक लीडर चुनना होगा। Yeong-tak को सब लीडर चुनते हैं और उसके बाद वोटिंग करते हैं कि क्या अब वो सभी आउटसाइडर को अपने बिल्डिंग में रहने देना चाहते हैं या नहीं। और ज़्यादातर लोग चाहते हैं कि बाहरी लोगों को निकाल दिया जाए, लेकिन इसके लिए उन्हें पहले एक प्लान बनाने की ज़रूरत होगी। शाम को Min-seong से उसकी पत्नी पूछती है कि उसका डिसीजन क्या था, जिस पर वो कुछ नहीं बताता। फिर वो याद करने लगता है कि भूकंप के समय क्या हुआ था। वो याद करता है कि जब वो शहर में था तो पहली बार भूकंप का झटका सभी ने महसूस किया और वो और कुछ और आदमी मिलकर एक गाड़ी के नीचे से एक औरत को निकालने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब भूकंप का झटका और तेज हो जाता है तो Min-seong अपनी जान बचाने के लिए गाड़ी में छिप जाता है और गाड़ी के नीचे वो औरत मर जाती है। झटका इतना जोर था कि उसका गाड़ी इधर से उधर धक्के खाने लगता है, लेकिन सीट बेल्ट के कारण वो बच जाता है। अगले दिन Yeong-tak Min-seong से कहता है कि तुम्हें एंटी क्राइम टास्क फोर्स का हेड बन जाना चाहिए। Min-seong कुछ समय के लिए मिलिट्री में भी था तो वो इस पोजीशन के लिए परफेक्ट है। जियो में Myeong-hwa जितने भी चुने गए टास्क फोर्स के लीडर हैं उन्हें इकट्ठा करती है और सभी प्लान बनाते हैं कि अगले दिन आउटसाइडर को बाहर निकाल देंगे, लेकिन वो किसी को मारेंगे नहीं। काम करने के लिए Min-seong अपने वार्डरोब से एक लोहे का रॉड निकालता है जिसे वो हथियार के रूप में इस्तेमाल करेगा, जिसे देखकर उसकी पत्नी थोड़ी घबरा जाती है। सुबह होते ही Yeong-tak बाकियों के पास जाने से पहले अपनी माँ को चेक करता है। जियूम ये बाकियों से बात करते हुए बता रही होती है उन खाली जगह के बारे में जहां आउटसाइडर्स जाकर रह सकते हैं और उन सभी को ये बिल्डिंग छोड़कर अब जाना होगा। Myeong-hwa उस बूढ़ी औरत और छोटे बच्चे को भी गुड बाय कह देती है। फिर जैसे ही सारे आउटसाइडर दरवाजे के बाहर होते हैं, टास्क फोर्स बाहर आते हैं और Yeong-tak उन बाहरी लोगों से कहता है कि अब वो सब यहाँ नहीं रह सकते, लेकिन बाकी के लोग यहाँ से जाना नहीं चाहते क्योंकि ठंड बाहर बहुत ज़्यादा है और उनकी जान भी जा सकती है। इस बिल्डिंग में बहुत सारे कमरे खाली हैं और वो सभी वहाँ रह सकते हैं। उस भीड़ में डिस्ट्रिक्ट कांग्रेसमैन भी होता है और वो अपनी बात रखना चाहता है, लेकिन Yeong-tak उसकी बात नहीं सुनता और सभी को बाहर निकाल देता है और इस वजह से वहाँ पर भगदड़ मच जाती है और टास्क फोर्स दरवाजे को ब्लॉक कर देते हैं ताकि बाहरी लोग अंदर ना जा पाए। लेकिन वो लोग इतना जोर लगाते हैं कि कांच टूट जाता है और टास्क फोर्स गिर जाते हैं और आउटसाइडर उन पर हमला करते हैं और Yeong-tak को चोट भी लग जाती है। फिर आउटसाइडर को बाहर दोबारा निकालने के बाद Yeong-tak जोर से चिल्लाता है, वो भी बहुत गुस्से में, जिसे देखकर सभी लोग बहुत डर जाते हैं और बिल्डिंग में रहने वाले लोग आउटसाइडर पर पत्थर फेंकने लगते हैं और अब मजबूरन आउटसाइडर्स को बिल्डिंग छोड़कर जाना पड़ता है। सभी लोग बहुत खुश होते हैं सिवाय Myeong-hwa के, जो अभी अभी हुए मारधाड़ से बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी। फिर कुछ दिनों के बाद अंदर बिल्डिंग में रहने वाले लोग एक साथ मिलकर अपने बिल्डिंग को दोबारा से खड़ा करते हैं और एक दूसरे के साथ सप्लाईज भी बांटते हैं और परिसर के चारों तरफ गेट बनाते हैं ताकि बाहर से कोई भी अंदर ना आ सके। जियूम ये कुछ नियम बनाती है जैसे कि यहाँ सिर्फ बिल्डिंग के निवासी ही रह सकते हैं और कोई भी बाहर नहीं जा सकता, वरना प्रॉब्लम हो सकती है। वो कितना कंट्रीब्यूट कर रहे हैं उसी के हिसाब से उन्हें राशन पानी दिया जाएगा, जिससे बाकियों को परेशानी ना हो। और पर्सनल हाइजीन की बात की जाए तो फिलहाल अपार्टमेंट में पानी की कमी है, इसलिए उन्हें अपने पॉटी को एक बैग में भरकर बड़े से गड्ढे में फेंक देना पड़ता है। सुरक्षा के लिए कई सारे टास्क फोर्स बनाए जाते हैं और एंटी क्राइम फोर्स अपनी पूरी कोशिश करते हैं लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रखने के लिए। और 16 साल से ऊपर के लोग एंटी क्राइम फोर्स में शामिल हो सकते हैं। एक मेडिकल फोर्स भी है जो घायल लोगों की देखभाल में लगे रहते हैं। सभी एक साथ काम करके काफ़ी खुश थे, लेकिन जब उन्हें सप्लाईज की कमी महसूस होने लगती है तो मिन संग कुछ लोगों के साथ अपने परिसर से बाहर निकलता है खाना ढूंढने के लिए, और वो जितने दूर जाते हैं उन्हें उतने ही ज़्यादा डेड बॉडीज देखने को मिलती हैं। वहाँ उन्हें वही मरा हुआ कांग्रेसमैन भी दिख जाता है। अचानक उन्हें दूर एक एक्सप्लोजन दिखाई देता है, लेकिन बाहर गए लोग सही सलामत वापस आ जाते हैं और वो कुछ खाना लेकर भी आए हैं, लेकिन ज़्यादातर खाना खराब हो चुका था। उसके बाद दिन से हर दिन मिन संग अपने ग्रुप के साथ बाहर निकलता है मैप में दिख रहे बिल्डिंग को चेक करने के लिए, और उन्हें जहां भी बिल्डिंग दिखता है उसके अंदर सिर्फ डेड बॉडीज ही होते हैं और वो सभी की मौत हो गई है क्योंकि उन लोगों में आपस में लड़ाई हो गई थी। वो सभी अपने साथ कुछ खाना लेकर हमेशा आते हैं, लेकिन बिल्डिंग में जितने लोग हैं उसके हिसाब से खाना हमेशा कम ही पड़ जाता है। एक रात जब वो बाहर होते हैं तो Yeong-tak मिन संग एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं और उन्हें सामने एक एक्सप्लोजन दिखाई देता है। मिन संग कहता है कि उन्हें इतना सहना पड़ा है, इसके लिए उन्हें इनाम ज़रूर मिलेगा, और वो ये भी बताता है कि उसकी पत्नी का पिछले साल मिसकैरेज हुआ था। तो वहीं उस कॉम्प्लेक्स में Myeong-hwa एक बच्चे को बगल वाले बिल्डिंग में देखकर शॉक्ड हो जाती है और उसके पास उसका दिया हुआ वॉकी टॉकी भी था। वो तुरंत अपने वॉकी टॉकी से उस लड़के से बात करती है और पता चलता है कि वो और उसकी माँ को डो क्यून नाम का आदमी अपने अपार्टमेंट में छुपा के रखा है। तो वहीं जो ग्रुप अपार्टमेंट से बाहर निकले थे उन्हें एक सुरंग मिलता है और वहां से जाने पर उन्हें एक ग्रोसरी स्टोर मिलता है। वो सभी एंटर करते हैं और ओनर उन पर बंदूक तान देता है और कहता है यहाँ से चले जाने के लिए। Yeong-tak उस आदमी से बात करने के लिए जाता है और मिन संग पीछे से उस ओनर पर हमला करता है और गुस्से में वो आदमी फोर्स के एक मेंबर को शूट कर देता है। गुस्से में आकर Yeong-tak उस ओनर को बहुत पीटता है। इसके बाद वो दुकान को लूट लेते हैं और वहां से कुत्ते को भी ले जाते हैं। बाहर रास्ते में मिनसंग को दो बच्चे दिखाई देते हैं जो अपने मरे हुए पिता के लिए रो रहे थे। सामने कुछ सर्वाइवर्स एक परिसर पैराडाइज के बारे में बात कर रहे थे, लेकिन जैसे ही मिनसंग और उसका ग्रुप सामने से गुजरता है वो लोग जाकर छुप जाते हैं। कुछ समय के बाद कॉम्प्लेक्स में रहने वाले लोग न्यू ईयर पार्टी सेलिब्रेट कर रहे थे। Myeong-hwa को लगता है कि ये सही आइडिया नहीं है। अचानक दो लोग डर जाते हैं क्योंकि अंधेरे से कोई उनकी तरफ बढ़ रहा था, लेकिन ये तो बस सिर्फ एक औरत है जिसका नाम है हाई वॉन। वो इसी बिल्डिंग में अपने पेरेंट्स के साथ रहा करती थी, लेकिन वो अपनी माँ के साथ यहाँ से चली गई थी क्योंकि उसके पापा ने उन्हें धोखा दिया। वो Yeong-tak के पास वाले कमरे में रहती थी, लेकिन वो Yeong-tak को पहचानती ही नहीं। फिर उन सभी को हाई वॉन के यहाँ रहने का प्रूफ मिल जाता है, इसीलिए इसीलिए वो उस औरत का गर्म जोशी से स्वागत करते हैं। फिर जनरेटर से कनेक्ट करने के बाद वो सभी कैरियोके का मजा लेते हैं। Yeong-tak गाना गाता है और इस बारे में सोच रहा था कि हाई वॉन क्यों उसे नहीं पहचान पा रही। एक फ्लैशबैक से हमें सच पता चलता है कि उस आदमी का असली में नाम है सी बियोम। वो टैक्सी ड्राइवर हुआ करता था। अर्थक्वेक के पहले वो इस अपार्टमेंट में घुस जाता है क्योंकि असली Yeong-tak यहाँ रहा करता था और वो उस ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करता था जो लोगों के साथ धोखाधड़ी करते थे, और धोखा खाने वालों में से एक सी बियोम भी था जो अपना पैसा मांगने के लिए आता है। लेकिन जब Yeong-tak उसकी मदद करने से मना करता है तो गुस्से में से बियोम उस पर हमला करता है और आखिर में उसके मुंह के अंदर पत्थर भरकर उसे मार डालता है। और Yeong-tak की माँ बेबस होकर बस ये सब कुछ देख रही थी और उसे भी दोहरा पड़ जाता है। सी बियोम को उसकी पत्नी और बेटी का कॉल आता है जो उस पर चिल्ला रहे थे क्योंकि उसके घर में कुछ लोग आए थे पैसे मांगने के लिए और वो घर का सारा सामान लेकर चले गए। तभी भूकंप आता है और उसकी बीवी ऐसे भी उसे नफरत करती थी, इसीलिए Yeong-tak का पहचान चुरा कर सी बियोम उसी अपार्टमेंट में रहने लगता है। कुछ समय के बाद जब कुछ निवासी जाते हैं अपने हफ्ते का राशन कलेक्ट करने के लिए, उन सभी के बीच झगड़ा होने लगता है क्योंकि खाने के लिए ज़्यादा खाना नहीं मिलता। एंटी क्राइम फोर्स को ज़्यादा खाना मिलता है बाकी लोगों के मुकाबले। और एक आदमी अपना निशान दिखाता है जो रिपेयर करते समय उसे लगा। वो एंटी क्राइम फोर्स पर इल्ज़ाम लगाता है कि वो सभी खूनी हैं, जो Myeong-hwa सुन लेती है। और जियूम ये उन लोगों से कहती है कि अगर उन्हें यहाँ काम करना पसंद नहीं है तो वो खुशी खुशी यहाँ से जा सकते हैं। अकेले में Myeong-hwa Min-seong से पूछती है क्या तुमने किसी को मारा है? वो बताता है कि एक हादसा हुआ था लेकिन वो आदमी मरा नहीं था। Myeong-hwa ये सब सुनकर काफ़ी परेशान हो जाती है और कहती है कि तुम्हें बाहर जाने की अब ज़रूरत नहीं है। Myeong-hwa एक्स्ट्रा खाने के सामान को लेकर डो क्यून के अपार्टमेंट जाती है उन दोनों आउटसाइडर की मदद करने के लिए। इस बीच Yeong-tak हाईवॉन से मिलने जाता है हीटर देने के बहाने और उसे पूछता है कि क्या वो उसकी माँ को पहचानती है। हाईवॉन कहती है हाँ। Yeong-tak उसे गुस्से में कहता है कि क्या तुम मुझे पहचानती हो? घबराते हुए हाईवॉन हाँ कहती है ताकि वो किसी तरह उसे छोड़ दे। कुछ समय के बाद Myeong-hwa हाईवॉन के घाव को चेक कर रही थी और उसे पूछती है कि बाहर सिचुएशन कैसा है। हाईवॉन बताती है कि बाहर तो हालत नरक से भी बदतर है। लोग ऐसा कहते हैं कि स्टेशन के तरफ कुछ लोग रहते हैं। फिर वहां पर एक औरत कुछ बात कहने लगती है जिस वजह से हाई वॉन का उस औरत से झगड़ा हो जाता है और गुस्से में वो बाहर चली जाती है। Myeong-hwa उसके पीछे जाती है और हाई वॉन कहती है कि यहाँ सब के सब पागल हैं। Yeong-tak यहाँ का असली निवासी है भी नहीं, लेकिन फिर भी सब कितने अच्छे से उसे ट्रीट करते हैं, तो वो बाकी लोगों के साथ अच्छे से बर्ताव क्यों नहीं करते। तभी उन्हें किसी के चिल्लाने की आवाज़ सुनाई देती है और वो देखते हैं कि एक निवासी को किसी आउटसाइडर ने मार दिया था क्योंकि वो बाहर जाने की कोशिश कर रहा था। खूनी ने एक लेटर भी भेजा है जिसमें खून से लिखा हुआ था कि सबको कीमत चुकाना ही होगा। Yeong-tak को ये देखकर उसकी मरी हुई बेटी याद आ जाती है। वो सभी से कहता है कि हमें अब सख्त कानून बनाने होंगे और पहरा देने वाले लोगों की संख्या को भी बढ़ाना होगा। शाम के वक्त Yeong-tak डो क्यून के अपार्टमेंट जाता है और उसे कहता है कि तुम्हें अपने फर्नीचर को डोनेट करना चाहिए लकड़ियों के लिए, और उसके वार्डरोब ड्रॉयर्स खोल खोल कर देखते रहता है। और जैसे ही वो उसका मैट्रेस उठाता है, अंदर माँ बेटे छुपे हुए थे जो आउटसाइडर्स हैं। Yeong-tak उन्हें घसीटते हुए बाहर निकालता है और डो क्यून को इसके लिए सजा देता है। Yeong-tak मिन संग से कहता है कि इस सब में तुम्हारी बीवी भी इन्वॉल्व है। मिन संग अपनी पत्नी पर चिल्लाता है और मियो योंग को अपने पति पर घिन आने लगती है और वो उसे बताती है कि Yeong-tak इस अपार्टमेंट का निवासी है भी नहीं, लेकिन उसके पास कोई प्रूफ नहीं है, इसलिए मिन संग उस पर विश्वास नहीं करता। वो जाता है Yeong-tak के पास और अपने घुटने पर बैठकर उसे माफ़ी मांगता है। Yeong-tak कहता है कि माफ़ी मांगने के लिए तुम्हें और ज़्यादा काम करना होगा। अगले दिन से एंटी क्राइम फोर्स स्ट्रिक्ट तरीके से काम करती हैं और बहुत सारे अपार्टमेंट को चेक करते हैं, कहीं आउटसाइडर और छुपे हुए तो नहीं हैं, और अगर अंदर वो होते भी हैं तो वो उन्हें बाहर निकालते हैं और दरवाजे पर लाल पेंट रंग देते हैं। Myeong-hwa डो क्यून के लिए दवाई लेकर जाती है, लेकिन डो क्यून दवाई लेने से मना कर देता है, कहीं उसके वजह से मियो योंग की परेशानी न बढ़ जाए। चेकिंग हो जाने के बाद Yeong-tak रूल तोड़ने वालों को अपने घुटनों पर बैठाकर माफी मंगवाता है और सभी से कहता है कि अब इस बिल्डिंग में एक भी बाहरी लोग नहीं हैं। तभी वो नोटिस करते हैं कि डो क्यून अपने बालकनी में खड़ा है और वो कहता है कि यहाँ जो हो रहा है वो सब कुछ गलत है और वो गिर कर मर जाता है। कुछ समय के बाद निवासी उसके बॉडी को जला देते हैं और तभी एक छोटा सा भूकंप आता है जिससे सामने एक बिल्डिंग गिर जाती है और उस वजह से एक बड़ा सा वाटर टैंक फट जाता है और, और लोगों के लिए पानी का इंतजाम हो जाता है। सभी खुशी मना रहे थे। Myeong-hwa हाईवोन के पास जाती है और Yeong-tak के बारे में पूछती है। जियोम ये Yeong-tak को जाकर बताती है कि पानी का तो इंतजाम हो गया लेकिन खाना खत्म होने को है, इसलिए Yeong-tak घोषणा करता है कि एक ग्रुप को बाहर भेजा जाएगा खाना लाने के लिए। हाईवोन Myeong-hwa ये मौका देखकर हाईवोन के कमरे में दीवार तोड़कर एक बड़ा सा होल बनाते हैं Yeong-tak के अपार्टमेंट में जाने के लिए और वो वहाँ छानबीन करने लगते हैं, लेकिन उन्हें वहाँ ऐसा कुछ भी नहीं मिलता। दोनों वहाँ से जाने वाले थे, लेकिन तभी हाईवोन की नजर जाती है वॉशिंग मशीन पर जो बहुत ही अच्छे तरीके से सील किया हुआ था। जब वो दोनों उसे खोलते हैं तो उन्हें अंदर असली Yeong-tak का मरा हुआ डेड बॉडी मिलता है। इस बीच बाहर जाने वाले ग्रुप अपार्टमेंट से इतने दूर चले गए थे और उन्हें आखिरकार एक बर्बाद फूड कोर्ट मिलता है। वहां जाने के लिए एक ही रास्ता था, एक सुरंग से होते हुए, जिसमें डेड बॉडीज भरे पड़े थे। और आखिरकार वो सभी अंदर जाते हैं और उन्हें भर भर के खाना मिलता है और जितना हो सके वो इकट्ठा करने लगते हैं। और आते समय मिन संग एक हेयर क्लिप देखता है जो अपनी बीवी के लिए वो उठा लेता है। अचानक मलबा गिरने लगता है और सभी जान बचाते हुए छुप जाते हैं, लेकिन उनका एक मेंबर मर जाता है।
आखिरकार पूरा ग्रुप अपने परिसर तक पहुंच जाता है खाना और अपने मरे हुए मेंबर के साथ। वो मरा हुआ मेंबर कोई और नहीं बल्कि जियूम ये का बेटा था और गुस्से में आकर वो Yeong-tak को थप्पड़ लगाती है क्योंकि उसने उसके बेटे को प्रोटेक्ट नहीं किया। हाईवोन वहां आकर सभी को Yeong-tak का असलियत के बारे में बताती है और वॉशिंग मशीन से मिला डेड बॉडी को भी लेकर आती है। ये देखकर सभी डरने लगते हैं और एक्सप्लेनेशन चाहते हैं कि आखिर ये सब क्या हो रहा है। Yeong-tak गुस्से में कहने लगता है कि उसने अपनी पूरी जान लगा दी इस परिसर को बचाने में और अगर वो नहीं होता तो शायद वो सब मर चुके होते। वो ये भी कहता है कि उसके साथ धोखाधड़ी हुआ था, इसलिए देखा जाए तो वो अपार्टमेंट उसी का है। हालांकि कोई भी उसका सपोर्ट नहीं करता और सभी उसके ऊपर चिल्लाने लगते हैं और पूरी भीड़ मिलकर Yeong-tak को परिसर से निकाल देने का सोच रही थी, लेकिन वो हाई वोन को मार देता है उसे बड़े से गड्ढे में फेंक कर जहां सभी कचरा फेंकते थे। Min-seong एक हथियार लेकर वहां आता है, लेकिन उसे हिम्मत नहीं हो रहा था कि वो Yeong-tak को शूट कर सके। Yeong-tak उसे हथियार ले लेता है और उसी वक्त परिसर का गेट गिर जाता है जिससे बाहरी लोग अंदर आने लगते हैं अपना बदला लेने के लिए। कुछ लोग वहां रुक कर लड़ते हैं और Yeong-tak उन पर ताबड़तोड़ फायरिंग करने लगता है और ज्यादातर निवासी वहां से भाग जाते हैं। Myeong-hwa Min-seong अपने अपार्टमेंट में जाकर छुप जाते हैं, लेकिन एक आदमी वहां आता है और Min-seong पर हमला करता है और उसे घायल कर देता है। फिर वो Myeong-hwa पर वार करता है, लेकिन आखिर में Min-seong उठ खड़ा होता है और उस आदमी को मार डालता है। फिर दोनों अपने अपार्टमेंट से बाहर निकलते हैं और बाहर दंगा हो रहा था। ये देखकर वो इस परिसर को छोड़ देने का सोचते हैं। तभी बिल्डिंग पर कोई बम फेंकता है। Yeong-tak उस बम को उल्टा उनके तरफ फेंक देता है, लेकिन वो हवा में ही एक्सप्लोड हो जाता है जिससे बहुत सारे लोग मारे जाते हैं। Yeong-tak भी बुरी तरह घायल हो चुका है। वो अपार्टमेंट की तरफ जाता है और वहीं गिरकर मर जाता है और अब मजबूरन वहां रह रहे लोगों को परिसर को छोड़ना पड़ता है। Myeong-hwa Min-seong एक बर्बाद अपार्टमेंट में जाकर छुप जाते हैं रात काटने के लिए और बारिश भी होने लगती है। Min-seong बहुत दर्द में है, लेकिन Myeong-hwa के पास दवाई ही नहीं है ताकि वो अपने पति की मदद कर पाए। अगले दिन वो पैदल चलते रहते हैं बाकी Survivors को इग्नोर करते हुए और जब रात हो जाती है तो वो एक चर्च में जाकर छुप जाते हैं। सोने से पहले Min-seong Myeong-hwa को वही हेयर क्लिप देता है और उसे कहता है कि तुमसे शादी करने का डिसीजन मेरे लाइफ का सबसे अच्छा डिसीजन था। अगले दिन जब Myeong-hwa सोकर उठती है तो वो देखती है कि Min-seong मर चुका है और वो जोर जोर से रोने लगती है। तभी उसे कुछ Survivors ढूंढ लेते हैं और उसे अपने साथ आने के लिए कहते हैं। वो Survivors Myeong-hwa को लेकर स्टेशन की तरफ चले जाते हैं, उसी जगह जिसके बारे में हाई वॉन बात कर रही थी। ये देखकर Myeong-hwa काफी खुश होती है कि वहाँ के लोग कितने एक्सेप्टिंग है और उसे खाना खाने के लिए भी देते हैं, रहने के लिए जगह भी देते हैं और चाहे लोग बाहर के ही क्यों ना हो वो लोग उनके साथ भेदभाव नहीं करते। और इसी के साथ 2023 में रिलीज हुई Concrete Utopia मूवी यहीं एंड हो जाती है। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.